आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक सिंपल पेंडुलम है, ठीक है, सिंपल पेंडुलम है, सिंपल पेंडुलम है जिसका लेंथ कितना है, जो स्ट्रिंग से कनेक्टेड है बॉल हमारा, उसका लंबाई जो है हमारा वो कितना वन मीटर। ऑसिलेट कैसे एम्पलीट्यूड से कर रहा है, दो डिग्री से ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। तो ऑसिलेट हम लोग एक साइड तो फ्रीली ऑसिलेट कर रहे हैं, लेकिन दूसरे साइड हम लोग एक वॉल क्रिएट कर दिए हैं वन डिग्री पे, ठीक है। और जी को एज्यूम करना है हम लोग को पाई स्क्वायर, तो हमें पूछ रहा है कि टाइम पीरियड कितना होगा। जैसे देख सकते हैं कि ऑसिलेशन हमारा इस टाइप से हो रहा है, ठीक है, टू एंड फ्रो मोशन हो रहा है। दो डिग्री मतलब उसका नॉर्मल एम्पलीट्यूड था, लेकिन एक साइड हमारा कितना हम लोग फिक्स कर दिए हैं, वॉल क्रिएट कर दिए हैं वन डिग्री पे। तो एक साइड तो टू डिग्री ऑसिलेशन होगा, लेकिन दूसरे साइड कितना कितना डिग्री का ऑसिलेशन होगा, वन डिग्री का ही ऑसिलेशन होगा, ठीक है। तो टाइम पीरियड इसको हम लोग दो भाग में बांट लेते हैं, एक टू डिग्री के लिए ऑसिलेशन के कारण टाइम पीरियड लिख लेंगे और एक हम लोग वन डिग्री के ऑसिलेशन के कारण टाइम पीरियड लिख लेंगे। तो time period for first half जो होगा हमारा, फॉर्मूला क्या होता है टाइम पीरियड का, मतलब कि सिंपल पेंडुलम का, two pi under root L by G, ठीक है। एल हमारा कितना है यहाँ पे, एल हमारा दिया हुआ है वन मीटर का लेंथ है, और जी हमारा, ठीक है, जी को हम लोग एज्यूम करना है पाई स्क्वायर, तो two pi under root one by pi square. तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी कितनी हो जाएगी, पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा क्या, जो फर्स्ट हाफ के लिए जो मेरा टाइम पीरियड होगा मेरा वो कितना आएगा, टू सेकेंड, ठीक है। जी को हम लोग क्या लेना है, पाई स्क्वायर लेना है, तो ना जैसे ही जी को पाई स्क्वायर लिया तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, हमारा टाइम पीरियड कितना आया फर्स्ट हाफ के लिए, मतलब कि ना टू डिग्री के लिए हमारा टाइम पीरियड जो आएगा वो हो जाएगा मेरा दो सेकेंड, ठीक है। और हम देख सकते हैं कि ना टू डिग्री पार्ट जो कवर करने में टाइम लगेगा हमारा, टू डिग्री का जो पार्ट को कवर करने में टाइम लगेगा वो कितना होगा मेरा, मतलब कि ना दो डिग्री होता अगर, मतलब कि ना पूरा कंप्लीट ऑसिलेशन होता, ठीक है, दोनों साइड मेरा टू टू डिग्री का ऑसिलेशन होता तो मेरा एक्चुअल टाइम पीरियड होता टू सेकेंड्स, लेकिन यहाँ पे मेरा आधा ही दो डिग्री से हो रहा है और आधा मेरा वन डिग्री से हो रहा है, तो आधा जो टू डिग्री से हो रहा है हमारा वो उसका टाइम कितना लगेगा, टी बाई टू, मतलब कि वन सेकेंड का ऑसिलेशन हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग का फर्स्ट, अब हम लोग निकालते हैं वन डिग्री के लिए, ठीक है, वन डिग्री वाला पार्ट को सॉल्व करते हैं। तो देख सकते हैं कि उधर हम लोग एक ऑब्स्टिकल क्रिएट कर दिया, ऑब्स्टिकल मतलब हो गया वॉल टाइप का क्रिएट कर दिया, जिसके कारण बॉडी और आगे ऑसिलेट नहीं कर पा रहा। तो ना थीटा का जो वैल्यू होता है हमारा ऑसिलेशन में क्या होता है, theta two sine omega T, ठीक है। और थीटा कितना है मेरा वन डिग्री, और थीटा टू हमारा एक्चुअल ऑसिलेशन कितना होगा, टू डिग्री का होता है, ठीक है। और साइन ओमेगा टी, ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, two pi by actual time period into जो टाइम टेकन लगेगा, ठीक है। तो वन डिग्री मेरा कितना हो गया, ये one by two, one by two sine Two pi by capital T into T, ठीक है। तो साइन का वैल्यू कौन से वैल्यू में हाफ़ होता है? साइन का वैल्यू पाई बाई सिक्स में हाफ़ होता है तो sine pi by six equals to कितना हो जाएगा? Sine two pi by T, sine two pi by T into T, ठीक है, इंटू टी। तो साइन से साइन कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, साइन से साइन कैंसिल आउट हो जाएगा, तो जो मेरा वैल्यू आएगा वो क्या आएगा? Pi by six, pi by six equals to two pi by capital T, capital T मतलब एक्चुअल टाइम पीरियड है हमारा, और इस इंटू जो टाइम टेकन है, ठीक है। तो इससे पता चल जाएगा कि मेरा जो टाइम लगेगा वन डिग्री को कंप्लीट करने में वो कितना आ गया, T by two into six. तो इसकी जो वैल्यू आ गई वो हो गई मेरी एक्चुअल टाइम पीरियड कितना था हमारा, दो सेकंड था, बाई ट्वेल्व, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई वन बाई सिक्स सेकेंड, ठीक है। वन बाई सिक्स सेकेंड लगेगा उसको वन डिग्री कंप्लीट करने में, ठीक है, वन डिग्री जाने में, ठीक है। लेकिन जाएगा तो वापस भी आएगा मीन पोजीशन पे, इसलिए हम लोग two times of small T multiply कर देंगे। तो मेरा जो टोटल टाइम जो मतलब कि ना टाइम पीरियड जो होगा मेरा पूरा केस में वो क्या होगा, capital T by two, capital T by two किसका है, वो मेरा दो डिग्री वाला है, ठीक है। और टू टी क्यों किए हम लोग, क्योंकि वन डिग्री मेरा आने जाने का टाइम, ठीक है। तो one plus two by six इसकी वैल्यू कितनी हो गई, one plus one by three, इसकी वैल्यू हो गई फोर बाई थ्री सेकेंड्स, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में करेक्ट आंसर है, फोर बाई थ्री सेकेंड लगेगा ये पूरे सिस्टम को कंप्लीट करने में, पूरे सिस्टम को ऑसिलेट करने में।
Class six to twelfth से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।